तक्दीर के खेल से निरास नहीं होते, जिंदगी में कभी उदास नहीं होते, और इन हाथों की लकीरों में यकी मत करना, क्योंकि तक्दीर तो उनकी भी होती है, जिनके हाथ ही नहीं होते. जिनके हाथ ही नहीं होते तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप सब लुक्सोस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं ब्रायो फाइटा का महत्पूर जीनस है रिक्सिया तो आज हम दूसरे जीनस रिक्सिया के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए देखते हैं बिना देरी की हुए रिक्सिया को ठीक है तो दोस्त हम आपको बता दे ब्रायो फाइटा जो हमारा चल रहा था ब्रायोफाइटर में हमने फ्यूनेरिया आपको बता दिया था पूरे अपने एक ही लेक्चर में ठीक है तो आज हम बात करने वाले हैं रिक्सिया के बारे में तो चलिए देखते हैं कि आखिर ये रिक्सिया जो रिक्सिया है सबसे पहले तो रिक्सिया का classification देख लेते हैं ठीक है रिक्सिया का classification अगर हम देखेंगे तो इसका जो है class क्या है class फिर उसके बाद order class order और genus ठीक है class order और genus तो इसका जो class है वो क्या है class है इसका hepaticopsida hepaticopsida और इसका order है markensils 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 ठीक है और इसका genus जीनस नहीं थोड़ा सब family इसके दिख लिए जाए भई family इसकी family क्या है family के बारे में अगर बात करें तो इसकी family है rixiac क्या है rixiac rixiac इसकी family है और इसका genus genus जो है rixia family में ac लगती है आप जानते है और order के अंत में else लगता है यह आप जानते है ठीक है अब rixia के यह तो classification के बारे में मोटा मोटी हिसाब से हो गया अब rixia के बारे में अगर बात करें तो rixia जो है इसकी लगभग पूरे बिस में पहली बात तो यह कास्मो पॉलिटन है क्या है यह यह है कास्मो पॉलिटन ठीक है कास्मो पॉलिटन का मतलब है सरवत्र सभी जगहों यहा पाय जाता है और कहां पाय जाता है यह आकरेंस की मैं बात करूँगा पूरे बिस में है यह कास्मो पॉलिटन का मतलब सरवत्र ठीक है पूरे बिस में और इसकी पूरे बिस में लगभग हम आपको बदा दे 133 species पाय जाती है कितनी 133 species रixia की पाय जाती है और अपने इंडिया में लगभग about 30 species होती है लगभग कितनी species इंडिया में यह वार्ड में पाय जाती है ठीक है कहां वार्ड में 133 और इंडिया में कितनी है इंडिया में हैं लगभग 30 species है ठीक है इस रिक्सिया के बारे में मैंने बात किया आपको असमोपोलिटन मैंने बता दिया सरवत पा जाता है दूसरी खास बात ये है कि अब इसके अगर हम लंबाई चोड़ाई के बारे में बात करें तो रिक्सिया बहुत बड़ा पौधा नहीं होता है बहुत छोटा सा देख लिजे क्या छोटा सा इसकी लेंथ कितनी होती है तो लगभग इसकी जो लेंथ होती है पांच से साथ एमेम तक होती है ठीक है पांच से कहां तक पांच से इसकी साथ एमेम तक इसकी क्या होती है भई इसकी होती है लेंथ ठीक है अब कहां से कहां तक ए एक से 3 mm तक इसकी वाइड होती है width ठीक है वाइड लंबाए चोआ इसकी जो है देख लिजे आप लेंद इसकी 5-7 mm तक लगभग और width कितनी है 1-2-3 mm तक इतना चोटा से हो तो बहुत चोटा से रिक्षिया है ठीक है अब इसके आगे अगर हम बात करें जो अगर यह कहां पा होती है यह mostly pterrestrial होती है टीक है mostly इसकी प्रजातिया टेरिस्ट्यल होती है ठीक है अब टेरिस्ट्यल मतलब अस्थली होती है लेकिन अपवाद सुरूप बहुत ज्यादा जो कोश्चन पूचा गया है वह क्या है मैं आप बता दू इसमें सबसे ज्यादा जो पूचा गया है वो है rixia fluidens, ठीक है, but rixia fluidens, यह rixia fluidens है, यह aquatic species है, कैसी है भाई, यह है aquatic species, यह सबसे ज़्यादा यह question अभी तक उचा गया है, ठीक है, यह aquatic species है, यह कहां पाजाती है, जल में, वाईसे तो यह कैसा है, यह testier है, और कहां पाजाता है, यह moist soil में होता है, कहां होता है, यह होता है, moist soil, ठीक है, कहां, moist soil, नम मिर्दा में, moist soil and saddy places, saddy places, छायादार अस्थानों में, moist soil और saddy places में, चायादार अस्थानों पर, यह aurexia होता है, ठीक है, mostly कैसा होता है, terrestrial, लेकिन इसकी एक प्रजाती है, aurexia pollutants, वो कैसी होती है, aquatic, बहुत ज़्यादा important, यह question में ने बताया, कि बार-बार यह पूंचा गया है, तो जो बार-बार पूंचा जाए, उसे कहेंगे, घीसा-पिटा question हो चुका है, कैसा हो चुका है, घीसा-पिटा question हो चुका है, ठीक है, अब इसकी अगर हम बात करें, कुछ इसकी common species है, जो पाई जाती है, कुछ common species है, उसको देख लेते हैं, इसकी common species क्या है, उसको भी देख लेते हैं, तो इसकी कुछ जो common species हैं, देखे ज़रा, common species, रिक्सिया की, common species कौन कौन सी है, इसको बताने के लिए मैं आपको बता दूँ, कैसे आप याद करेंगे इसको, common species को, तो देखे, C, D, F, G, H, और P, ये देखे, C, D, F, G, H, P, ये याद करने के लिए थोड़ा सा अपने स्याप बना लेंगे, इसका मतलब क्या है, ठीक है, इसके लेगे देखे, पहली इसकी common species, जैसे हम बता दें, रिक्सिया, R से रिक्सिया समझ लेंगे, रिक्सिया क्रिस्टेलाइना, रिक्सिया क्रिस्टेलाइना, ये species हो गई, C से, दूसरा D है तो भाई Rixia D से discolor, Rixia discolor हो गयी इसकी दूसरी common species, और है Rixia frosty, ये हो गयी इसकी common species और रिक्सिया है गलावका ये कामनिस्टीज हो गई और रिक्सिया हीमालेंसिस हो गया ठीक है और अगली है रिक्सिया पठान पोटेंसिस रिक्सिया पठान पोटेंसिस ठीक है इतनी इसकी परजातियां है जो कैसी है कामन है ठीक है अब इसके अगर हम थैलस इस्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो चलिए देख लेते हैं इसका थैलस इस्ट्रक्चर आखिर कैसा होता है ठीक है पहले थैलस इसका देखेंगे तो इसमें दो सनचना हैं, एक तो external structure, जो बाहरी सनचना है, और एक internal structure, देखिए एक बात और बता दे आपको, अपने इस lecture में हम मुख्य मुख्य जो आपके points हैं, exam nation के दृष्टी कोण से, वही ले करके हम चल रहे हैं, और आपको मुख्य मुख्य point आपको पूरा निचोड बता ठीक है, तो इसको पूरा निचोड़ने में, मैं आपको बदाधू, आप समझ सकते हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो आप बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है, तो देख लिजे, आपको पूरा मोटा मोटी, जो है, मल्लाब इसी में पूरा आ आ जा रहा है, तो देखिए यह र इस सरचना कहलाती इस्पिसल फ़र्म है रोसेट फ़र्म क्या है रोसेट फ़र्म और यह देख लिजिए यह question very very most important और यह पूछे जाने की संभवनाई की रोसेट फ़र्म किसके थैलस में परदरसित होता है तो रिक्सिया का जो थैलस होता है रोसेट फ़र्म में होता है इसम खं़ यह तो देख लिजिए जड़ा बात करें अगर ब्रायोफयटा की स्ट्रच्टर के बाद कर सिथे तो मुक भॉडि कैसी होती है इसका पोधा इसका इन है ऑब इंडिपेंडेंट होता है स्वतंत्र होता है इसका गेम टॉफाइटिग और आटोट्रॉफिक होता है स्वापोसी होता है कैसा होता है स्वापोसी होता टोटली मलब यह कैसा होता है यह आटोट्रॉफिक इंडिपेंडेंडेंट है मलब किसी पर निर्भार नहीं है अब नहीं होता किसमें भिनित नहीं होता है root stem and leaf जड़ तना पती में इसका थैलस इसकी बॉड़ी वह भिनित नहीं होती है इस फॉर्म में दिख रही है आपको रोसेट सेप में ऐसा ठीक है अब देखे रोसेट फॉर्म में ऐसे ही structure कही हैं जो देख रहे हैं बिल्कुल जुड़ आप डाइको टोमस ब्रांच एपिकल नोच पाई जाती है ठीक है क्या पाई जाती है यह एपिकल नोच और यही जो है growing point होता है इसका बृद्ध करने वाला भाग यही है कौन सा एपिकल नोच एपिकल नोच है अब इसमें मैंने बताया कि दो सरफेस है एक तो डार्सल टारशल उपर वाले भाग है, इसके नीचे वाले भाग से कुछ ऐसी सरचना हमाने साना निकलती साना निकलती है. और उपर टारशल वाला भाग बुरढ़र बिल्कुल इसको ख होता है, चिकना ह zijn स्मूथ होता है, थोड़ा भाग में, तो बहुत ही important ठीक है, इसका थैलस not differentiated into root stem leaf, main body कैसी है, गेमटोफाइट है, independent है, autotropic है, इसमें dichotomously branch underlined, very very most important, इसके सीर्स पर अपकल मोच होती है, ठीक है, जो growing point है, इसके थैलस में, मैंने बताए, तो surface है, dorsal surface और ventral surface, dorsal surface, smooth होती है, ventral कैसी होती है, इसमें क्या-क्या होते है, rag женщor को देखते हैं, आप ठोड़े से ragos ods को देखते हैं हम लोग, किसको देखते हैं, ragмет को देखते हैं, rag私 को देखते हैं, तो चलिए देख लेता है ragド gos, देखिए राइजुआइट्स के बारे में अगर बात करें तोटली तो देखिए जरा जो राइजुआइट्स है कौन सा राइजुआइट भाग है इसको अगर हम देखेंगे तो यह यूनी सिल्लर होता है पहली बात अन ब्रांच मलब यह साखित नहीं होता जैसे तो यह समूथ वाल्ड यह समूथ वाल्ड हो गया विल्कुल और एक होता है ट्यूबर्खुलेट की मतलब इसमें पेगलाइक स्ट्रॉक्चर्ञाय सणचनाय के अंदर आईसे धंस से हुई सनचनाय बनती है, इसमें श्टोर हो जाता है, ठिक है है, तो इसमें दो परकार का राजोड़ स्मूथ वाल्ड और टूबर कुलेट राजोड़ दो परकार का होता है, देख लिए पेगलाइट ग्रोथ होता है, किसमें टूबर कुलेट में, अब जो question बन एक वह सहब औरुक्सिया फ्रस्टी में तूबर क्लीट राजवैड क्या होता है यह आपको ध्यान देना है और कह देगा कि एगर रिक्सिया की किस प्रजाती में औरुक्सिया और इसमूथ दौनों प्रकार के राजवैड अपन्सक्री तो वह होते हैं अर्थात इसमें ना तो ना तो इसमें जो है स्मूथ वाल्ड राजवाइड होता है ना तो टूबर कुलेट राजवाइड होता है वेरी वेरी सरीर को क्या करता है ये एक depths fix कर देता है कहां से समस्ट्रेटन से बिलकुल अधार से जहां पर ये होता है वहां ये बड़ी को fix कर देता है, उसके बाद क्या करता है absorb water and mineral, water, gel और खनीज का क्या करता है ये औसोसन करता है खनीज और जल का औसोसन करता है अब अगली बात जो question बहुत बात पूंचा गया है ये भी देख लिजिए, कोछे जाने के समभाना है, राजवाइट्स एनालागस टू रूट आप higher plant, higher plant की जड़के एनालागस होता है, कौन? राजवाइट्स, ठीक है, राजवाइट्स, higher plant की जड़के एनालागस होता है, आगे scale की थोड़ा सा बात करते हैं, राजवाइट तो हो गया, scale के बारे में, scale, राजवाइट यूनिसललर था, अनवरांस था, लेकिन scale कैसी है, मल्टिसललर है, one cell thickness, और one cell thickness है, इसको आप देख लिजएगा, ध्यान रखिए, इन सारी बातों को आप नोट करते जाए इसको यह क्या करता है, और maintain moisture और नमी को बनाये रखता है, नमी को बनाये रखता है, maintain the moisture, अब अगर हम इसके अभी external structure की बात किया, external structure था, अब अगर इन्टरनल structure में जाए, आंतरिक सनचना में, तब ध्यान दिजए, आंतरिक सनचना इसकी जो है, दो भाग में बढ़ जात ठीक है और जो darsal होता है कैसा होता है darsal वाला भाग उपर photosynthetic region मनाता है और जो नीचे वाला भाग है वो क्या होता storage region आकर वहां से जब भोजन बनेगा तो store होगा ना तो नीचे वाला भाग अर्था तो अजन जो है वह storage region होता है चलिए इसका structure को देखते हैं आखी इसका structure कैसा है तो देखिए यहां इसका structure, ठीक है, यह structure है, थोड़ा सा एक बात आप यहां structure में मैं समझा दूँ, यह आप भाग देख रहे हैं, यहां storage region, कैसा है यह? यह है इस्टोरेज रिजन यह भाग है ठीक है तो यह जो भाग आपको दिखाई दे रहा है मैंने बताया कि यह है कि इस्टोरेज रिजन कौन सा है यह यह इस्टोरेज रिजन पूरा का पूरा ठीक है यह भाग देख रहे हैं यह पूरा इस्टोरेज रिजन है और इसके यह ने बताए scale के बारे में multi cellar होती है और maintained क्या करती है नमी को बनाया रखती है मौशर ठीक है अब यह देखिए ज़रा इसमें राजवाइड दो प्रकार का यह स्मूथ वाल्ड है स्मूथ वाल्ड है और यह है त्यूबर कुलेट राजवाइड और यह है स्मूथ वाल्ड राजवाइड दो प्रकार का राजवाइड अब यह भाग जो storage region है इसमें store हो जाता है oil की कुछ बुदे हैं और कुछ क्या है mucilage है oil और mucilage ऊपर के आप देख रहे हैं यह पूरा का पूरा भाग जो है green में दिख रहा है यह है photosynthetic region इसमें प्रकार संस्रेशन होता है इसमें देखिए क्लोरोफिल होते हैं इसमें ठीक है क्लोरोफिल अब इन दोनों के बीच में जो space बन रहा है air space कहलाता है और बीच में जो पूरा का पूरा यह एयर चेमबर है क्या है air chamber है air chamber ही बाहर कर जो खुलता है तुसे कहते है air space कहते हैं अब यह photosynthetic filament से question पूछ सकता है यह जो photosynthetic filament है यह कितनी cell होती है 428 cell होती है कहां rixia में 428 cell होती है rixia में कहां photosynthetic filament ठीक है 428 cell अब यहाँ पर थोड़ा से इसी से question यहाँ पर देख लिजे र집 yht् 7 गलावका में यह question है two question रिषिया गलावका में 4 cell photosynthetic filament होता है और रिक्सिया crystal यह में 8 cell photosynthetic filament होता है तो चार से आठ तक होती ही है, ठीक है, तो आपने देखा बिल्कुल जो है, तो अब ये रहा, मैंने बता दिया, इसमें पूरी इसकी internal structure है, कौन सा है, ये इसका internal structure है, अब ये जो रिक्सिया है, मैंने बता दिया, external और internal structure के बारे में, तो एक lecture और हम लेकर के आएंगे, इसके reproduction को लेकर के, reproduction क्योंकि ये बड़ा lecture हो जाएगा, हम नहीं चाहते कि बड़ा lecture हो जाए, ठीक है, तो एक reproduction पर हम लेकर के आएंगे, लेकिन आपको उससे पहले बताएए, जरा comment box में comment करके, कि ये lecture आपको कैसा लगा, क्या इसी तरीके से आपको पूरे genus के बन जाएं, पूरे जो है, lectures क्या आपके लिए परियापत रहेगा, आपके लिए बेहतरीन रहेगा, क्योंकि मैं आपको एक best content देता हूँ, एक निचोर देता हूँ, और मैं दावे के साथ कहता हूँ, पूरी के पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ 99% कि इसके बाहर जो भी lecture बता दे रहे हैं, इसके बाहर का question नहीं आएगा, तो दोस्त चलिए, आज अपने इस lecture में बस यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे नेकी लेक्चर साथ, ओके, थैंक यू, जैहिन